IUPAC nomenclature of functional group that is alcohol. Okay, तो इस कंपाउंड में देख सकते हो यहाँ पर थ्री ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। ओ एच क्या होता है आपका alcohol ग्रुप होता है, ठीक है। तो इसका iupac नेमिंग कैसे करेंगे, ओके, तो यहाँ पे आपको याद रखना है जब कंपाउंड में दो या दो से ज़्यादा ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है, तो जो भी अल्केन रहेगा उस अल्केन को हम कंप्लीट लिखते हैं, ठीक है। मतलब अल्केन का जो लास्ट का ई रहता है उसको हम क्या करते हैं, लिखते हैं। लेकिन अगर वहीं किसी भी कंपाउंड में एक ही ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, जो ई होता है, ई क्या हो जाता है, रिप्लेस हो जाता है ऑल के साथ, ठीक है, ई को हम नहीं लिखते हैं। तो यहाँ पर three O H group present है, तो क्या होगा, जो भी अल्केन रहेगा, कितने कार्बन है, one two three, three carbon है, तो अल्केन क्या रहेगा, प्रोपेन, तो हम कंप्लीट प्रोपेन लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे propane, A N E, okay, propane. अब यहाँ पर देखिए, this is first carbon, second carbon, third carbon. First पे भी ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, सेकंड और थर्ड पे भी ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, तो हम मेंशन करेंगे one comma two comma three, okay. Three times O H group है, थ्री टाइम्स के लिए हम वर्ड क्या यूज़ करते हैं, ट्राई, ओके। ओ एच के लिए सफिक्स क्या लगाते हैं, ऑल, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा ट्राइऑल।